छेलो दोस्तो यूटूब चैनल टेक्टूज डिपूट में आपका सवकत है दोस्तो आज मैं आपको एक ऐसा कीबर्ट की बाड़े में बाताने बाला हूँ जिसको आप यूज करके फिदा हो जाएंगे जिसमें अलग-अलग स्टाइल की बहुत सारे फॉंट्स है और ये सारे फॉंट्स की स्टाइल बहुत ही खुबसुरत है जिसको हम यूज करके वाट्सेप, फेस्बूक, मेसेंजर, इंस्टाग्राम, टेलिग्राम कही पे भी चेक कर सकते हैं जो के आप नॉर्मल कीबर्ट से नहीं कर सकते हैं इतना ही नहीं दोस्तों, आप इस कीबर्ट का कालार भी चेंज कर सकते हैं और इसमें आप खुद का फोटो भी लगा सकते हैं इसलिए दोस्तों ये वीडियो को कही पे भी इसकिप ना करके वीडियो को पूरा दिख लीजिए इसलिए मैं ये वीडियो को फोटों करने की बाद इस तरह की इंटरफेस दिखाई देगा फिर नीचे देखे लिखे हुआ है नेक्स्ट इस पर हमें टैप करना है फिर से टैप करना है इस ओप्शन पर हमें टैप करना है फिर देखे एक पॉप अप आएगा ताम्स अप इस पर हमें कहा करना है यह पर देखे लिखे हुआ है एक गडी इस पर हमें टैप कर देना है फिर यह पर देखेंगे बहुत सारे ओप्शन्स है तो मैं यह सारे ओप्शन्स को छोड़ द तो यह keyboard को active करने के लिए हमें फी step follow करना होगा तो पहला step देखिए क्या है add keyboard फिर नीचे देखिए green color में लिख्या हुआ है add keyboard इस पे हमें tap करना है फिर नीचे देखिए लिख्या हुआ है stylish fonts और पास में दिखेंगे एक button है इस button पर हमें tap कर देना है tap करते हैं एक pop-up आएगा और यह pop-up पे बोल रहा है कि यह keyboard आपका phone का password credit card numbers collect कर सकते हैं तो दोस्तों मैं यह पर बोलना चाहूंगा अब जब भी आपकी Google account की password यह फिर कोई भी password हो फोन में type करते हैं यह फिर credit card number type करते हैं यह फिर कोई भी sensitive information type करते हैं तो उस समय आप यह keyboard को use ना करें आप यह सब information यह keyboard को deactivate करके आपका phone का जो system keyboard है जो पहले से दिया हुआ है उसको active करके लिखेंगे तो यह keyboard को कैसे deactivate करना है मैं आगे बाता दूंगा तो आब हमें क्य step 2 follow करना है step 2 में देखें लिख्या हुआ है set keyboard और नीचे green color में लिख्या हुआ है set keyboard तो यह set keyboard पर हमें tap कर देना है तो फिर से pop-up आएगा यह पर दो option होगा पहला option होगा आपका phone का जो system keyboard है उसका जो नाम है वो नाम यहाँ पर show करेगा देखें मेरा phone का keyboard का नाम है gboard तो वो यहाँ पर show कर रहे है और आभी तक system keyboard मेरा phone में select किया हुआ है और active है तो हमें क्या करना है नीचे दीखें लिख्या हुआ है English United States stylish fonts हमें इस option को select करना है यह है हमारा go keyboard जिसको हम use करना चाहते है तो हमें simply यहाँ पर tap करके यह keyboard को select कर देना है तो आब हम step 3 को छोड़ दे है तो हम सिधा back चलते हैं और keyboard को open करते हैं तो दोस्ता keyboard को open करने के लिए हमें क्या करना होगा एक ऐसा app open करना होगा जिसमें हम लोग कुछ लिख सकते हैं जैसे कि hot sap मैं hot sap open करता हूँ तो नीचे देखे किईबर्ट open हो गए है अब दोस्ता हम जानते हैं keyboard का color कैसे change करते हैं कैसे खुद का photo keyboard में लगा सकते हैं या फिर fonts color कैसे change करते हैं तो इसके लिए हमें क्या करना होगा left side में देखिए एक setting का option है इस पर हमें tap करना है tap करते हैं फिर यह पर देखिए चार option है पहला option है keyword की background का और नीचे देखिए बहुत सारे color है ये color को आप select करते हैं keyword का background color change कर सकते हैं फिर नीचे देखिए ये pencil icon पर tap करके आप खुदी color choose कर सकते हैं देखिए इस तरह आप color choose कर सकते हैं और इस arrow को इस तरह move करके color को deep या light कर सकते हैं और इस arrow पर tap करके आप background का opacity बढ़ा सकते हैं या फिर घढ़ा सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर देखिए एक option है, इस option पर tap करके आप कोई भी photo खुद का हो या फिर कोई भी photo हो आप keyboard में set कर सकते हैं, इस पर tap करते हैं, फिर नीचे देखिए लिखा हुआ है pick your photo, तो इस पर हमें tap करना है फोटो keyboard में लागाने के लिए, तो tap करते हैं, तो tap करते हैं हम लोग phone की gallery में चले आएंगे और हमें यहाँ से एक photo choose करना है, सपोज मैं एक photo ले लेता हूँ, सपोज मैं यह photo ले लेता हूँ, देखिए यह photo को मैं set करना चालता हूँ, और नीचे देखिए एक layer है, इसको आप इधार उधार करके photo को zoom या फिर zoom out कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए rotate का option है, यहाँ पर tap करके आप photo को rotate भी कर सकते हैं, देखिए इस तरह rotate कर सकते हैं, तो इस तरह आपको photo को adjust कर लेना है, photo को adjust करने के बाद हमें यह tip कर देना है, तो आप देखिए हमें क्या करना है, फोटो को clearly दिखने के लिए हमें यह option पर tap करना ह है तो यहां पर देखे 3 option है एक है square अगर आप Square Select करेंगे तो इस तरह लेटर का बटन के तरह दिखेगा और अगर हांगा स mound कर ले तो इस तरह गोल-गोल दिखेंगी देगा और अगर आप क्लियर करेंगे तो लेटर इस से क्लीर हो जाएगा में फिर इस प्रैक्ट करते हैं फिर से क्लियर कर Там st उपिर क्यूंकंटर तक देना है ग्रीक नीचे देखिए डार्क करकर त्वर तो थे इस सी तरह शोलिए नर्ले का मुलिए ये डिला से उस्त्रा से बाड़ा देना है तो किण करने से ही फोटो कीबॉट में सेफ हो जाएगा तो सेफ करते हैं wardrobe ही तो हमारा किबोट सेफ हो गया है आब हम got को open करते है WhatsApp पर चलते हैं डीखे की बोगगा है अब देखिये देखिए यहां पर पे fonts दिखाई दे रहे हैं देखिए fonts दिाई दे रहे है अब दिखेंग पे देखें नर्माल fonts select किया हुआ है और यह सारे नर्माल फॉन्ट सेब करणें तो नर्माल फॉन्ट टाइब होगा फिर है यह देखें बहुत सारे fonts है इसको अप इस तरह एक एक करके टेप करके देख सकते हैं जो फॉंड्स आपको अच्छा लगे उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं और उससे आप आइप कर सकते हैं देखिए यह font भी kul लग रहें। इतना अच्छा लग रहें। इतना क्रिप्सुरत लग रहें। देखिए यह font कितना कुल है। देखिए यह बहती stylish and forg сов फॉन्ट है। इसको भी देखिए italic है और बहती stylish है। फिर देखते हैं कितना खुबसुरत है यह देखिए यह फॉंट कितना स्टाइलिस्ट है फिर देखते हैं यह फॉंट भी देखिए कितना स्टाइलिस्ट है देखिए बहुत ही खुबसुरत फॉंट है इस तरीके की फॉंट से आप किसी की साथ अगर चैट करेंगे तो बहु यहां पर तो देखिए यहां पर बहुत सारे डिजाइन है देखिए तरह आप टेक्स्ट पर डिजाइन लगा सकते हैं तो देखिए टेक्स्ट देखने में कितने खुबसुरत लग रहे हैं और भी डिजाइन है चले देखते हैं फिर नीचे देखिए बहुत सारे डिजाइन ह दीजैन है, देखिए इसको आप अगर लागाएगे, कीतने cool रागवाल ओर और भी डीजैन है, हो तो ओर दीजैन है, लेख यह पर देखिए बहुत सरे और तरीजैन हैंорот तो देखिए यहाँ पे कितने अलग-लग तरीके की डीजैन है, अब कोई भी design को लगा सकते हैं, देखिए इस तरह अब लगा सकते हैं, देखिए text को देखने में कितना खुबसरत लग रहा है, फिर आप यह सब design भी लगा सकते हैं, अब इस तरह text के उपर design लगा सकते हैं, तो चलिए इसको send करके देखते हैं, देखने में कैसा लग रहा है तो यहां से सेंट करते है तो देखें देखने में कितने खुबसुरत लग रहे हैं सिप यह मैं एक्जम्पल के लिए बनाया है आप जब किसी के लिए डिजैन बनेंगे तो इससे भी खुबसुरत डिजैन आप बना सकते हैं इस keyboard से और आप किसी को भी इंप्रेस कर सकते हैं दोस्तों यहां पर देखिया और भी बहुत सारे डिजैन्स है मैं सारी डिजैन्स को नहीं दिखा पाया क्यूंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा अब यह सारी डिजैन्स को देख लेना हां दोस्तों कीबर्ट का नाम जनना बाकी रहे गए तो हमें प्लेस्टोर लिखे हुआ है स्टैलिस फॉंड्स एंड कीबर्ट यह कीबर्ट का हमें फॉन में डाउनलोड करके इंस्टल कर लेना है तो मैं वीडियो यहां पर खतम करता हूं वीडियो कैसी लेगी जोरू कमेंट करके बताना तो थैंक्यों बाए बाए